नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट आ रही है शिक्षा विभाग की तरफ से, जो इस वीडियो में आज हम आपको देने जा रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, जम्मू कश्मीर से बीए डिग्री पर बहाल शिक्षकों की खोज शुरू। जी हाँ, जो जो जम्मू कश्मीर से डिग्री प्राप्त किए हैं उनका सर्टिफिकेट फर्जी है और उन टीचरों को शिक्षा विभाग खोज रही है। किस विद्यालय में कहाँ है उसके लिए लेटर निकाल दिया गया है। जो लोग लेटर नहीं देखे हैं एक बार शिक्षा विभाग के ऑफिशियल website पर जाके वो लेटर देख सकते हैं। खैर, इसमें ये बताएंगे कि जम्मू कश्मीर के कौन से यूनिवर्सिटी का या कौन से कॉलेज का सर्टिफिकेट अमान्य है और मान्य है, शायद इसमें दिया होगा, नहीं तो सब जम्मू कश्मीर की विश्वविद्यालय कॉलेजों की बात नहीं की जा रही है। यहाँ पे देख सकते हैं, प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने बीएड और डीएलएड डिग्री धारकों को मांगी सूची। सकरा में धराने के बाद शुरू हुई जांच। मुजफ्फरपुर समेत सभी जिलों में मांगी रिपोर्ट। पूछा शिक्षक बहाल और कितने पर हुई है कार्रवाई। तो चलिए इसका पूरा डिटेल विस्तार से देखते हैं। ये खबर हिंदुस्तान के पेपर, हिंदुस्तान के न्यूज़पेपर में आज के दिन प्रकाशित किया गया है, यानी कि आज के डेट में देख सकते हैं। और ये खबर मुजफ्फरपुर से छप के आ रही है वरीय संवाददाता के द्वारा। तो जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि पल पल का अपडेट आपको मिलता रहे। जम्मू कश्मीर विश्वविद्यालय या बोर्ड से बीएड और डीएलएड डिग्री पर नौकरी करने वाले शिक्षकों की खोज हो रही है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक रवि प्रकाश ने जम्मू कश्मीर के बीएड और दो वर्षीय डीएलएड डिग्रीधारी शिक्षकों का सूची मांगी है। यानी कि यहाँ से जो कॉलेज और यूनिवर्सिटी हैं, कौन-कौन से शिक्षक अभ्यर्थी यहाँ से डिग्री लिए हैं, चाहे वो बीएड का हो या डीएलएड का। अगर दोनों डिग्री आप कोई ना कोई लिए हैं तो समझिए कि दोनों डिग्री आपका अमान्य है। अगर आपका डिग्री है, आपको लगता है कि आप पैसा दे के लिए हैं, मेरा डिग्री जायज़ है, तो आप एनसीटी के website पर जाके चेक कर सकते हैं कि एनसीटी से मान्यता प्राप्त है या नहीं। अगर एनसीटी से वो मान्यता प्राप्त है तो आपका वैलिड, आपका सर्टिफिकेट वैलिड होगा, मान्य होगा, चाहे सरकार कुछ भी कर ले, बशर्ते उसे आपको वहाँ पे जाके चेक करना होगा। अगर चेक करना नहीं आता है तो हमें एक बार आप बताइएगा, हम चेक करके आपको बता देंगे।
निदेशक ने मुजफ्फरपुर समेत सभी जिलों से इस पर दो दिनों के भीतर रिपोर्ट देने को कहा है। सभी जिलों के डीओ को निर्देश दिया गया है कि कितने शिक्षक इस डिग्री पर बहाल हैं, इसकी सूची देने के साथ ही अब कितने पर कार्रवाई हुई है इसकी भी रिपोर्ट मांगी गई है शिक्षा विभाग के तरफ से। जम्मू कश्मीर के बीएड की डिग्री पर पहले एनसीटीई से मान्यता नहीं होने को लेकर पेच फंसा था। नियमावली के अनुसार बीएड की डिग्री एनसीटीई से मान्यता प्राप्त संस्थान की होनी चाहिए। जम्मू कश्मीर में एनसीटीई से मान्यता नहीं होने के कारण मुजफ्फरपुर समेत विभिन्न जिलों में इस डिग्री के अभ्यर्थियों की बहाली रोकी गई थी, मगर बाद में बहाली कर दी गई। जिला परिषद की बहाली में सबसे अधिक जम्मू कश्मीर के बीएड डिग्री वाले अभ्यर्थी थे। काउंसलिंग के बाद इनका पद सुरक्षित रखते हुए विभाग से मार्गदर्शन मांगा गया है। अधिकारियों ने बताया कि बाद में विभाग द्वारा इस डिग्री की मान्यता के मार्गदर्शन पर बहाली की गई है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि सकरा में धराने के बाद शुरू हुई जांच। सबसे पहले सकरा में ही शिक्षक धराए हैं और वहाँ से धराने के बाद पोल खुला। पोल खुलने के बाद फिर ये हर एक जिलों में इसकी जांच शुरू कर दी गई है, क्योंकि सचिवालय या शिक्षा विभाग से डायरेक्ट लेटर निकाला गया है बिहार के अड़तीस जिलों के लिए। बीएड के साथ ही जम्मू कश्मीर के डीएल की डिग्री पर भी मुजफ्फरपुर समेत विभिन्न जिलों में शिक्षक कार्यरत हैं। सकरा में एक शिक्षक के यहाँ के डीएलएड के फर्जी सर्टिफिकेट पर बहाली का मामला दो महीने पहले जांच में धरा गया। इसके बाद ऐसे सभी शिक्षकों की खोज शुरू हुई है, यानी कि हर एक अड़तीसों जिलों से ऐसे शिक्षक को निकाला जाएगा जिनका डिग्री जम्मू कश्मीर से वो प्राप्त किए हैं। इन सभी डिग्री की सत्यता की जांच को लेकर राज्य स्तर से प्रक्रिया शुरू की गई है, यानी कि उन टीचरों पर अब ये खतरा मंडरा रहा है जो जम्मू कश्मीर से डिग्री लिए हैं और उनका डिग्री अमान्य है। अब वो फर्जी कहलाएंगे और उनको विद्यालय से बाहर किया जाएगा, लेकिन उनको किया जाएगा जिनका एनसीटीई से मान्यता प्राप्त नहीं है और जिनका है वो पूरी तरह से वैलिड हैं। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी दोस्तों, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसे ही वीडियो न्यूज पाने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।